दूसेटी इंडिया तो यह आप इस शक्स को भी देख रहे हैं और यह नाम भी आप देख रहे हैं अब आप यह कहिंए ए नाम कैसे जुड़ता है तो यह नाम ऐसे जुड़ता है कि जहाँ पुलिस की टीम उद्धन अवेद अतिक्रमन हटाने गई थी यादिक नगा निगम की टीम गई थी वहां अब्दुल्मलिक साहब का बगीचा हुआ करता था और इसी लिए वो नाराज हुए और ये पूरा का पूरा प्लान रचा गया कैसे आगज़नीक ही गई अब्दुल्मलिक साहर में जो घटना हुई है उसमें पुलिस के तरफ से तीन एफ़ार पंजी करत हुई है और ये तीन एफ़ार जो है उनमें हम लोगों ने इनिविश्टिकेशन शुरू की और जो तथ्थे आया हैं सीसीटी वैनलेस्स हम लोगों ने किया है और जो बाकी इविडेंस उसके आदार पर अभी पांच लोग की गिरफदारी हुई है पांच लोग की गिरफदारी के बाद ने बाकी जो अब्यूक्त हैं उनको आइडेंटिफाई करने का काम हमारे टीम ने शुरू कर दिया अब्दुल्मलिक जो है उसकी पुलिस तलाश कर रही है वो देखें हल्दवानी इंसा मामले में मास्टर माइंड के रूप में अब्दुल्मलिक का नाम तो सामने आ रहा पर बड़ा सवाल ये कि साल दर साल आखिर साजिश रची कैसे गई किस तरह से 2014 से लगातार कब्जा हुआ जब कब्जा अटाने के लिए टीम वहाँ पर तमाम मैप दिखाए 2014 का उसी जगह का मैं देख रहा हूं पूरी तरीके से मैप खाली है फिर मैं 2018 का देख रहा हूं तो हलका निमार देख रहा है 2017 में प्रॉपर वहाँ पर देखिए तस्वीरों में भी स्टाफ ने आपने दिखाया 2023 में तो इलाका बस किया पहले तो आप सिल्सलिवार तरीके से हमें ये बताईए कि यो जगह थी इस पर आप लोगों ने कब्जा करने का या आपके ये वापस कब्जा लेने का विचार आपको कहां से आया कैसे जानकारी मिली और ये प्रिक्रिया पूरी कैसे शुरूई करीब एक डिड़ साल पहले से कारवाईयां चल रही है सनी बजार का लगों पहांचे कल जमीन जो नजूल की है वो लोगों की अवैस कब्जे में थी अवैस प्रबंदन में थी वहां पर बुर्णास 가्रा बगी का बगीका है और इस बीच हम पर प्लता चला की लगातार वहां प्रतिक हो रही है तो हम ने पाछा कंप के उह कोई हमें जबाब पराप्त नहीं हुआ हमने नियत तीसी नियत करें उसको धुस्तिकन करते हुए कभ्या पराप्त करने की उसे बिरोज के संभाना को देखते हैं पुलिस परसादन का स्वयोग मांगा स्वयोग जो में पराप्त हुआ तो हमने एक आरवई करी दूसरा इसके और नजागत खां का बईचा इसमें भी हम करीब 6 महीने पहले वहां धुस्तिकन किये हुए हैं अर्दस मकान जो निर्माना धीन से नियू के स्ट्रक्चर पर थे उनको तोड़ा गया था और उसी समय हमने तैय कर लिया था कि पूरी जमीन अगर कब जम नहीं लेते हैं तो उस जमीन में भी लगhब एक एकड़ जमीन बेची जा चुकी है वस पर मकान बना दिया गया है लेकिन जो जमीन खाली थी उसको हमने वक़शा लिया कि अगर आपकी कोई जमीन का दावा है तो अपना पुष्ट करिए राजस विवाग से संबर करिए उसके बाद पुष्ट नहीं आप जो भी अदसा बेज हैं चुक्कि राजस विवाग के अभी लेखो का इंसार ही कारवाईया होती है तो राजस विवाग से भी हमने प्रमाल की नहीं है एक भी नकसा पास नहीं है एक भी दाखिल खारीज नहीं है अगर सौमित की जमीने तो ऐसा क्यों नहीं किया जाता है झाल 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 झाल